असलेमु आलेकुम दोस्तों हमेरे टीप चानल पर अब सभी को मेरे दिल से हरदीक स्वागात हैं दोस्तों खरगोष सबसे अच्छी पालतो प्रवजद्यों में से एक है जो मनुस्य के लिए एक अध्भुत सात्यों की रूप में सेवा कर सकता है हम भरत के पालतो खरगोष की सबसे सुन्दर नसलों में से दसका पता लगाने जा रहे हैं खरगोष की नसलों की पालतो नसलों में सबी वेक्तितों आकार, अकृति और रंग आते हैं जो सही सायन की भरी बना सकता है यदि आप अपनी बच्चे के लिए एक प्रप्त करने की योजना बना रहा है तो सिलिशित करें कि वो किसी आईनजिप की देखबरिक्यों को समझने के लिए कम से कम दर्स बर्श का है तो दोस्तों आये जमते हैं भारत में कौनसा नसलों की खरगोश ज्यदा पाला जाता है दोस्तों नमबर वान पे हैं लायोन है रैवी शेर के समन माने को दिये गए नाम के पीसे का करन जो उसके चेहरे को कौबर करता है और दोहरे आयल के मामले में यह चेहरे से खरगोष की पीछे तक फेली हुई है अक्सर एक उनी सरंग की तरह दिखता है इस नसल में बहुत नरम फर है इस प्रोकार के खरगोष स्वबफ से चंचल और कॉमल होते हैं इनका वजन लगबख एक से दो किलोगरम तक होता है और इनका जिवन काल साथ से नौबर्स तक होता है दोस्तो सेकंड है नियूजिलियान हुआट रेबिट नियूजिलियान हुआट रेबिट भारत में लोकोप्रिय पालतु खरगोष नसलों में से एक है यह इनाइट इस्टाट आफ अमेरिका में बिकोशित हुई है और यह मैद्द मकर का खरगोष है और इनकी तीन किसम में है अर्थात रेट, वाइट अन ब्लाक यदि आप उन लोगों में से एक है जो सुचते है कि सोटा ही प्यारा है तो मुझे बिश्वास है कि आप न्यूजिलेंड हॉइट से प्यार करने जा रहे हैं लेकिन यह कोई लोगों की बिस एक गलत धरना है कि सोटे खरगोष की सोटे इस्तन की अबश्यक्रता होता है लेकिन यह बिल्कुल गलत है दोस्तो न्यूजिलेंड हॉइट का वज़न करीब तीन से पास किलो तक हो सकता है और इसका जीबन काल साथ से दस बर्श का होता है दोस्तो तिसरा रेबिट है इंगलीश लॉप रेबिट यह फैंसी नसलों में से एक है उन्हें अपने प्रतिष्टिती उत्तिरिक कानों की दरा आसानी से पहसाना जा सकता उनके कान 21 से 32 इंसी हो सकता है शर्दियों में आपको अपने पालतु ज़नोरों के कानों की उत्तिरिक देखबाल करनी होती है क्यूंकि वो भीग जाते हैं वो बड़े खरगोशों में से एक है और उन्हें बड़े कमरों की अबश्यकुता होती है इसलिए अगर आपके पास बड़ी जगा है तो उन्हें खरिदने पर विसर करें विक्टोरियन युक के दोरान पालतु ज़नोरों के रूप में अंग्रेजी लोग खरगोश की सबसे पुसिंदित्ता नसल थी इंगलीश लग प्रेबीट पास से आठ साल तक जी सकता है उसका एबरेस बजन है पास किलोग्राम दोस्तो नमबर चार पर है बेलेक दे होटोट नाम थोड़ा आजिप सा है लेकिन ये देखने में काफी क्यूट है बस एक नजर और आप एक बेलेक दो होटेट नसल की पहसन कर सकते उनकी सबसे उल्लख नियों विशेशता नरम शंदर सौफेद फर और उनकी चार और एक काले रंग की अंगोठी के साथ बड़े गहरी आखे इस प्रजतिया का रेबिट का वजन लगबग चार से पास किलोग्रम तक होता है और इसका जिवन का पास से आठ बर्ष होता है उनके पास अच्छी द्रिष्टी है जंगली में जिवित रहने के लिए अच्छी सुनवाई वोई सबसे अच्छा करता है इस नसलों के खरगोश पालतु खरगोश के हिसब से अच्छा माना जाता है दोस्तो पाच्छो नमबर पे है सोबियत चिंचिला इसमें एक कमपेक्ट मैदम शरीर है और बहुत नरम फर है इसकी एक ही किसिम है यानि ग्रे उन्हें समझी करन ज्यादा पसंद है एक शोबियत चिंचिला की देखबल करना तुलनमुलक रूप से असन है लेकिन कान के शंक्रमन की चांद करनी होगी गिले कान उससे बसने के लिए इसकी हैस में पानी के कट्रूरे के वज़ा है पानी की बोटल लटकना है ज्यदा बेटल होता है और इनका जिवन काल 4-7 साल होता है दोस्तों से नमर पे हैं डाच रेबिट कोई लोग इन नसलों को डाच रेबिट के साथ ब्रोमित करते हैं आला कि मैं मनता हूँ कि उनके सोटे प्यारे आकार ज्यदा तर खरिदरों को अकरिशाद करता है उनका वसत वजन 2-5 किलिग्रम है और वसत जिवन काल पास से 10 साल है लेकिन उस्चित आहार नियमित चांग सेवे लंबे समय तक जिवित रह सकते हैं बरत में इस पालतू सो अलग-अलग रंग उपलब्थ है जैसे की काला नीला चिंचिला चॉकलेट ग्रे इस्टिल आदी तो साथ नमर पर है फ्लामिश जियान रैबिट यह घरलों नसलों में से सबसे बड़ा है और इसमें एक अच्छा और संतुलेट शरी है इसकी उत्पत्ति ब्रेटिन में हुई थी यह साथ किसम की होते है इस्टिल ग्रे, ब्लेक ग्रे, शैंडी, ब्लाक, ब्लू, वाइट और फान बस उन्हें एक स्वास्त और शांत बतावरन प्रदन करना चुनिचित करें इनका वजन लगबख 4-5 किलोग्रम तक होता है और इनका जिवन कल 3-9 वर्ष होता है दुस्तो आठ नमबर पर है हिमालेयन रैबिट, यह खरगोश पुर्व में उत्पत्ती हुआ, चीन और रूस में बरिशंकों में पाया जाता है यह एक सोटा सा फैंसी खरगोश है, इसकी दो किसम में होते हैं, अलबीन चोराम और काले और निल रंग की साथ हिमालेयन खरगोश को पालतो जनौरों के रूप में खरणने का लाफ यह है कि वह इतने सोटे होने के करण आसानी से पकर लेते हैं, और उन्हें कम वजन की अभुशकता होते हैं, उनका उसद जिबन काल तीन से पास बर्ष होता है और वजन लगबग तेड़ से दो किलोग है, नाग, पेर, पूद्स पर गहरे निशान है, उन्हें मानुप समयों कि आसपास सोहस होने के लिए खोड़ा समय साहिए, शबवेक रूप से यह खरगोश एक सौम समप है, खेलना पसंद करता है, शक्रियों हो सकता है, या मूट के आदार पर आलची होकर बेट सकता है, वे भयनक पालतोजन बनते हैं, उप को रोकने के लिए उन्हें चबने वाले खिलों में प्रोदन करना बहुत जारूरी होता है, दोस्तो लास्ट है अंगोरा रेबिट, तो आसल में इस खरगोश को भरत पतन के लिए पाला जाता है, यह करीब बारा किसम का होता है, जैसे क इंग्लिश, फ्रांस, जर्मान, जियन, चाइनिज, फिनिश, जापनिश, कोरियन, रुसियन, टेस्ट, लुसियन, स्वीज, इसके वजन करीब दोस्तों से पास दुशमलब पास के जिताक हो सकता है, यह जिदतार साफेद कलर का होता है, अंगोरा रेबिट दोसे बारा तक बच्चे जनम दे सकते हैं, और इसका जिवन कल करीब साथ से बारा सल तक होता है,